बैडारी पंचायत का फूटा तालाब पार फूटी या फोड़ी गई जांच में जुटे एसडीएम। 1000 बीघा के खेत होते थे सिंचित। shivpuri जिले के कोलारस जनपद की ग्राम पंचायत बैडारी में बने तालाब की पार सोमवार की रात फूट गई। इससे अब तालाब का पानी तेजी से बाहर निकल रहा है। हालांकि तालाब का पानी जिस ओर तेजी से बह रहा है उस ओर जंगल है, जिससे ग्रामीणों को नुकसान नहीं हुआ है। इस तालाब के पानी से किसानों की करीब 1000 बीघा जमीन सिंचित होती थी, लेकिन तालाब के फूट जाने से इस बार किसानों के सामने परेशानी खड़ी हो गई है। बताया जाता है कि तालाब को अतिक्रमण कर खेती कर रहे कुछ लोगों ने फोड़ा है। जानकारी के मुताबिक ग्राम पंचायत बैडारी में 20 बीघा में फैला 20 साल से भी ज्यादा पुराना तालाब है। इस तालाब की अहमियत समझते हुए पंचायत के लोग इसकी देखरेख भी करते हैं। अब तक कई बार इस तालाब के पार की मरम्मत पंचायत स्तर पर हो चुकी है। इसकी वजह है कि इस तालाब के पानी से ग्रामीणों के करीब 1000 बीघा जमीन सिंचित होती है। इस तालाब में सनवारा, राई, बूढ़ी राई, बेदहाड़ी, कांगड़ा सहित कई अन्य गांवों का बारिश का पानी एकत्रित होता है। लेकिन इस तालाब की पार सोमवार की रात फूट जाती है, जिससे तालाब अब तेजी से खाली हो रहा है। तालाब को खाली होता देख ग्रामीणों की चिंता बढ़ गई है। बताया जाता है कि इस तालाब के पास सरकारी जमीन पर अतिक्रमण कर कुछ लोग खेती कर रहे हैं। तालाब के ओवरफ्लो होने से अतिक्रमणकारियों के खेतों में पानी भरने लगा है। माना जा रहा है कि इन्हीं अतिक्रमणकारियों के द्वारा रात के अंधेरे तालाब की पार को फोड़ दिया गया। इस मामले में कोलारस एसडीएम अनुज श्रीवास्तव का कहना है कि उन्होंने तालाब फूटने की सूचना मिली है। तालाब की पार फोड़ी गई है या स्वतः फूटी है, इसकी जानकारी जुटाई जा रही है। तालाब से पानी निकलकर जंगल की ओर बह रहा है, जिससे किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है।